इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है। इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है। इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुष्प्रभाव के लिए जिम्मेदार नहीं हैं। Hexidine Mouthwash का इस्तेमाल ठीक उसी तरह किया जाना चाहिए जैसा आपके डॉक्टर ने बताया है। डॉक्टर के निर्देशों का पालन करें या डॉक्टर द्वारा सुझाई गई खुराक और अवधि में इसका इस्तेमाल करें। जब तक आप बेहतर महसूस न करें, तब तक इसका उपयोग तब तक बंद न करें जब तक आप पूरा कोर्स पूरा नहीं कर लेते। इसे इस्तेमाल करने के बाद आपको कम से कम 30 मिनट तक खाने, पीने या धूम्रपान से बचना चाहिए। यह कम या कोई साइड इफ़ेक्ट वाली एक सुरक्षित दवा है। हालाँकि, इससे कुछ लोगों में दांतों में धुंधलापन, कठोर दंत पट्टिका और स्वाद परिवर्तन हो सकता है। यदि आपको परेशान करता है या दूर नहीं होता है तो अपने चिकित्सक को सूचित करें। यह संभावना नहीं है कि आपके द्वारा मुँह या इंजेक्शन से ली जाने वाली अन्य दवाएँ इसके काम करने के तरीके को प्रभावित करेंगी, लेकिन अगर आपने पहले इसी तरह की दवा का इस्तेमाल किया है और एलर्जी की प्रतिक्रिया हुई है तो इसका उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें। Hexidine Mouthwash के फायदे। मुँह के संक्रमण का इलाज। जब भी हमारे मुँह में सूक्ष्मजीवों की अत्यधिक वृद्धि होती है, जो अन्यथा सामान्य रूप से मौजूद होते हैं, तो इससे अप्रिय लक्षण हो सकते हैं जो मुँह के संक्रमण का संकेत दे सकते हैं। इन लक्षणों में सांसों की बदबू, मसूड़ों में सूजन, स्वाद में अप्रिय बदलाव, गर्म या ठंडे भोजन, तरल आदि के प्रति दांतों की संवेदनशीलता आदि शामिल हैं। Hexidine Mouthwash इन जीवाणुओं को मारता है और उनके विकास को रोकता है, जिससे इन लक्षणों से राहत मिलती है। यह अच्छी मौखिक स्वच्छता बनाए रखने में मदद करता है। खराब मौखिक स्वच्छता बेहद शर्मनाक हो सकती है और आपके सामाजिक जीवन को प्रभावित कर सकती है। यह दवा आपके आत्मविश्वास को बहाल करने में मदद करती है और आपके लिए अपनी दैनिक गतिविधियों को करना आसान बनाती है। अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए डॉक्टर द्वारा बताए अनुसार इसका उपयोग जारी रखें। Hexidine Mouthwash के साइड इफ़ेक्ट। अधिकांश दुष्प्रभावों को किसी भी चिकित्सा ध्यान देने की आवश्यकता नहीं होती है और गायब हो जाते हैं क्योंकि आपका शरीर दवा में समायोजित हो जाता है। अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि वे बने रहते हैं या यदि आप उनके बारे में चिंतित हैं। Hexidine के सामान्य दुष्प्रभाव: स्वाद परिवर्तन, दांतों का धुंधला होना, कठोर दंत पट्टिका। Hexidine Mouthwash का इस्तेमाल कैसे करें? उपयोग करने से पहले लेबल की जांच करें। माउथवॉश को अपने डॉक्टर द्वारा बताई गई मात्रा में लें और इसे अपने मुंह में डालें। 30 सेकंड से 1 मिनट तक घुमाकर थूक दें। आंख मूंद कर विश्वास न करें। कुल्ला करने के बाद कम से कम 30 मिनट तक खाने, पीने या धूम्रपान से बचें। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।